हेलो फ्रेंड्स, हम लोग आज सीखेंगे कि बजाज का क्रेडिट कार्ड कैसे अप्लाई करना है और इस कार्ड को लेने के लिए क्या क्या टर्म और कंडीशन कंपनी ने रखा है, ठीक है। तो सबसे पहले वीडियो को शुरू से अंत तक देखना है और हमारे चैनल पे अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि इस तरह का वीडियो आप रेगुलर जो है देख पाओ, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि इस पर कैसे क्या होता है, क्या कंपनी कंपनी ने टर्म और कंडीशन रखा है। तो सबसे पहले यहाँ तो देखो भाई, यहाँ पे जैसे आप पिन कोड फिल करते हो, जैसे कि हमारे पिन कोड जो है यहाँ पे जैसे डालेंगे तो नॉट अवेलेबल बताएगा, क्योंकि हमारे पिन कोड पे ये अभी अवेलेबल नहीं है। <clears throat> तो यहाँ पे एक तो इस तरह से आप पता कर पाओगे कि हमारे पिन कोड पे अवेलेबल है या नहीं है। लेकिन अगर आपके सटे हुए सिटी के अंदर या तो आपके गांव के अंदर कोई दूसरा विलेज आता है और उसका पिन कोड अलग है तो उस पिन कोड पे भी आप मंगवा सकते हो, उससे भी आवेदन कर सकते हो। जैसे कि मेरा एक विलेज के सामने एक सटा हुआ विलेज है जिसमें उसका डिस्ट्रिक्ट अलग होता है, मेरा डिस्ट्रिक्ट अलग है, ठीक है। तो उसका डिस्ट्रिक्ट का पिन कोड यहाँ पर डालने के बाद जो है यहाँ पर अवेलेबल बता रहा है। तो इस तरह से चेक करके भी अप्लाई कर सकते हो आप। ये एक प्रोसेस आपको मैंने बता दिया। दूसरा प्रोसेस है कंपनी का टर्म और कंडीशन, जो इसको फॉलो अगर आप नहीं करते हो तो यो तो यहाँ पे जो है बजाज कार्ड जो है Credit Card Apply नहीं कर पाओगे। तो क्लिक here पे क्लिक करते हो और यहाँ पे जो है ना टर्म और कंडीशन कंपनी ने बताया है। तो टर्म टर्म और कंडीशन क्या है ये आपको देखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो भाई सबसे पहले मैं यहाँ पे जो है सबसे पहले पिन कोड के ऊपर डिपेंड करता है कि आपके पिन कोड पे है या नहीं है। दूसरी बात यहाँ पे है, अगर आपके पिन कोड पे है तो यहाँ पे आपको कितने पैसे पे करना होगा इसको कार्ड को अप्लाई करने के लिए। अगर सारा कुछ डिटेल डालने के बाद मेन प्रोसेस होती है कि भाई पेमेंट पे करना होता है। हर किसी को पता नहीं होता है कि भाई पेमेंट करना है या नहीं करना है। तो यहाँ पे जो है जीएसटी लगा के पाँच सौ सड़सठ रुपया जो है आपको यहाँ पे पे करना होगा। आप जैसे ही पे कर देते हो आपको फिजिकल कार्ड, आपको क्रेडिट Credit Card मिल जाता है बजाज की। उस कार्ड से आप कहीं पे भी शॉपिंग कर सकते हो, लोन ले सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, ठीक है, जो भी होता है एक्चुअली बजाज के अंदर, ठीक है। उसके बाद देखिए पे यहाँ पे और क्या क्या टर्म कंडीशन रखा है कंपनी ने। आपका जो उम्र है तेईस से पैंसठ साल के बीच होना चाहिए। अगर आप अठारह साल है, उन्नीस साल है, बीस साल है, तब फिर ये कार्ड नहीं ले पाओगे। मिनिमम आपकी एज तेईस साल होना चाहिए और पैंसठ साल के बीच होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद टर्म कंडीशन कंपनी ने रखा है कि भाई आपके पास जो है आधार कार्ड और यहाँ पे पैन कार्ड होना चाहिए, तभी जाके इसको आप यूज कर पा मतलब ले सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपके जो नंबर है उस पर आधार कार्ड लिंक होना चाहिए, उसके बाद ही इस कार्ड को अप्लाई कर पाओगे। और यहाँ पे जो है, यहाँ पे देखो भाई लिख के रखा है कि भाई टू से थ्री वर्किंग डे के अंदर आपको यहाँ पे बजाज कार्ड की अप्रूवल मिल जाती है और इसे आप यूज भी कर पाओगे, ठीक है। पेमेंट जैसे ही पे कर देते हो टू से थ्री वर्किंग डे के अंदर जो है अप्रूवल आपको मिल जाती है बजाज कार्ड की, ठीक है।
तो आशा करता हूँ वीडियो आपको समझ में आ रहा है। और यहाँ पे जो है मैं इसे कार्ड को अप्लाई करके भी आपके सामने दिखाता हूँ। फिलहाल हमारे क्षेत्र में, हमारे एरिया में नहीं ये अभी जो है अवेलेबल है, वरना मैं आपको प्रॉपरली जो है अप्लाई करके भी बता देता। मैं ऑलरेडी एक वीडियो में बताया था जिसमें आधा जाने के बाद वहाँ पे नहीं बता रहा था कि आपके एरिया में, इसीलिए मैं नहीं अप्लाई कर पाऊँगा। लेकिन इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन के नीचे डाल दूँगा। आप सिंपली ज़्यादा इस पर कुछ नहीं करना होता है, सिर्फ आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और पिन कोड जैसे ही डालोगे, अगर आपके आपके एरिया में अवेलेबल है तो आगे की स्टेप बढ़ जाएगी। वहाँ पे पूरे डिटेल डाल देनी है और डिटेल डालने के बाद आपकी पेमेंट गेटवे पे ले लेके जाता है। पेमेंट जैसे आप कर देते हो आपकी कार्ड जो है मिल जाएगी। तो आपकी जो भी कहीं पे कोई दिक्कत होता है तो मुझे कमेंट में पूछ सकते हो, मैं ज़रूर बताऊँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।